शहर में गत दो दिनों से लगातार हत्याओं की घटनाएं हो रही है। कुछ दिनों से थमा हत्याओं का दौर फिर से शुरू हुआ है।
सोमवार को एक के बाद एक दो घटनाएं घटित हुई, जबकि इसके पहले मानकापुर में अंडा करी को लेकर विवाद में दोस्त को मौत के घाट उतार दिया गया। जानकारी के अनुसार कपिल नगर पुलिस स्टेशन अंतर्गत उप्पलवाड़ी परिसर की सुनसान जगह पर ले जाकर दो युवकों ने चाकू से वार कर एक व्यक्ति को मौत के घाट उतार दिया। कड़ू लेआउट निवासी छब्बीस वर्षीय दीपक उर्फ गोलू देशराज राजपूत तक्षशिला नगर कड़ू लेआउट निवासी तुषार सुनील गजबिये की बहन को परेशान कर रहा था। इससे गुस्साए तुषार और स्वामी नगर रोड निवासी प्रेमचंद उर्फ टोनी मारुतकर दीपक को उप्पलवाड़ी परिसर की ईटा भट्टी रोड पर सुनसान जगह पर ले गए और चाकू से हमला कर उसकी हत्या कर दी। पुलिस ने दोनों के खिलाफ धारा तीन सौ दो चौंतीस के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। यशोधरा नगर थाना अंतर्गत बिनाकी मंगलवारी परिसर में रविवार की रात मामूली विवाद में एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई। दो युवकों ने चाकू से हमला कर उसे मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को हिरासत में ले लिया है। मृतक गोस्वामी अखाड़ा बिनाकी मंगलवारी निवासी राजेश उर्फ राजू मारुतराव रंभाड़ है। आरोपियों में करण यादव और शुभम वंजारी शामिल है। रविवार को करण के पिता का देहांत हो गया। अंतिम संस्कार निपटाने के बाद वह रात साढ़े आठ बजे दोपहिया वाहन पर शुभम के साथ किसी रिश्तेदार के घर जा रहा था। अखाड़े के समीप राजेश को करण की गाड़ी का कट लग गया। दोनों के बीच गाली गलौज हुई। करण पहले ही तनाव में था। वह दौड़कर अपने घर गया और चाकू लेकर लौटा। राजेश के पेट पर मार दिया। शुभम ने भी मारपीट की और दोनों भाग निकले। राजेश को उपचार के लिए मेयो अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना के कुछ देर बाद पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। इसी तरह मानकापुर पुलिस स्टेशन अंतर्गत गोदनी परिसर में बनारसी नामक व्यक्ति की हत्या कर दी गई। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार शराब के नशे में धुत होने के बाद अंडा करी नहीं बनाने पर दोस्त ने बनारसी को मौत के घाट उतारा। मानकापुर पुलिस महज दस घंटे के भीतर आरोपी महाड़ा क्वार्टर गोधनी निवासी गौरव उर्फ निक्की शैलेंद्र गायकवाड़ को गिरफ्तार कर लिया है।